Welcome to my channel. मैं हूँ आरिफा पठान और आज हम बनाएंगे Designer sleeves. Sleeves की लेंथ ले रही हूँ मैं 12 इंच और इसकी विड्थ ले रही हूँ मैं 9.5 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी लेंथ और विड्थ लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। ये मैंने चार फोल्ड कपड़ा लिया है। ये देखिए इस तरह से जो भी आपका साइज हो, जो भी आपका मेजरमेंट हो, उसके हिसाब से आप अपना विड्थ और लेंथ sleeves का ले सकते हैं। यहाँ से हम थ्री इंच माइनस करेंगे। इस तरह से थ्री इंच माइनस करेंगे, थ्री इंच पर निशान लगाकर ऐसे हम तिरछा निशान मिला लेंगे। इस तरह से स्केल की मदद से हम तिरछा मिला लेंगे इसको। ये देखिए, ये देखिए साढ़े चार इंच पर मैं फोर पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा रही हूँ इस तरह से। और यहाँ से हम राउंड शेप लगा लेंगे आस्तीन के लिए। आस्तीन के लिए राउंड शेप लगा लिया मैंने। ये देखिए हाफ इंच हम जो निशान लगाया था हमने उससे हाफ इंच हम बाहर की तरफ लगाएंगे और हाफ इंच हम अंदर की तरफ लगाएंगे इस तरह से, ताकि ये sleeves का, sleeves की गोलाई बन जाए। ये देखिए इस तरह से। अब हम sleeves का जो भी हमारा sleeves की लूजिंग रखनी है हमें, उतना हम लूज sleeves रख सकते हैं। मैं यहाँ पर फाइव इंच की लूजिंग रख रही हूँ sleeves की और वन इंच में सिलाई के लिए, मेजरमेंट के लिए, सिलाई के लिए एक्स्ट्रा ले रही हूँ। इन दोनों निशानों को हम आपस में मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ से मैं एट इंच पर निशान लगा लूँगी। जितना बड़ा आपको डिज़ाइन चाहिए लेंथ में उस पर आप निशान लगा सकते हैं। मेरे को एट इंच का चाहिए तो मैं एट इंच पर निशान लगा रही हूँ। और एक निशान हम इसका हाफ करके फोर इंच पर लगाएंगे। जितना बड़ा आप डिज़ाइन बना रहे हैं उस पर आप निशान लगा सकते हैं और उसका आप हाफ ले सकते हैं। मैंने एट इंच पर निशान लगाया था तो उसका हाफ मैं फोर इंच ले रही हूँ और ये वन पॉइंट फाइव इंच में यहाँ पर एक निशान और लगा रही हूँ। और इस निशान को यहाँ से हम इस तरह से गोलाई लगाते हुए इस निशान पर, इस पॉइंट पर मिलाते हुए हम इस तरह से राउंड शेप लगा लेंगे। बिल्कुल हमें लीव्स का शेप दे देना है, हमें पत्ती के आकार का शेप बना लेंगे। ये देख सकते हैं आप इस तरह से जो मैंने 1.5 इंच का निशान लगाया था उसको मिलाते हुए हम ये पत्ती का आकार बना लेंगे। और अब हम इसकी cutting कर लेंगे।
इसी निशान पर हम कट कर लेंगे। निशान के साथ ही हम sleeves की cutting कर लेंगे। ये जो cutting का कपड़ा निकलेगा हम इसे फेंकेंगे नहीं, इससे हम फिर से डिज़ाइन बनाएंगे। Sleeves के कपड़े को हम फिर से डिज़ाइन के लिए यूज़ करेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपका डिज़ाइन बनकर तैयार होगा। अब थोड़ी सी हम फ्रंट साइड से sleeves की cutting कर लेंगे। हाफ इंच का निशान हम इस तरह से राउंड शेप में लगा लेंगे और ऊपर से दो लेयर कपड़ा हम पकड़ेंगे हाथ में और कट कर लेंगे। इस तरह से हम फ्रंट पार्ट की cutting कर लेंगे sleeves की। ये देखिए, अब जो बचे हुए कपड़े से को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और जहां हमने डिज़ाइनिंग के लिए कट लगाया था sleeves को, इस तरह से हम sleeves को रखेंगे। इस कपड़े पर इस तरह से जमाएंगे, आप देख सकते हैं। ये देखिए, जहां हमने डिज़ाइनिंग के लिए cutting की थी उस पार्ट को यहाँ पर जमा कर हम एक निशान लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए, और एक इंच हम एक्स्ट्रा निशान हम लगा लेंगे, वन इंच का एक्स्ट्रा निशान लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए, जो निशान हमने अभी लगाया है उसके पास ही हम एक इंच का निशान और लगा लेंगे इस तरह से। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। इस निशान पर हमें इस तरह से cutting कर लेनी है।
ये स्ट्रिप हमने काटी है, इसको इस तरह से हम sleeves पर रखेंगे। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से इसको एडजस्ट करते हुए हम ये देखिए अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें पिन भी लगा सकते हैं ताकि ये कपड़ा इधर उधर खिसके नहीं। ये देखिए, और अब हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। एक फुट की दूरी पर हम मशीन के एक फुट की दूरी पर हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम दूसरी आस्तीन की भी स्ट्रिप काट लेंगे और उसको भी इसी तरह से सिल लेंगे। यहाँ पर हम छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे ताकि हम इसको पलटे तो पलटने में आसानी हो। इस तरह से हम छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद इस तरह से हम इसे पलट लेंगे अंदर की तरफ। ये देखिए, इस तरह से हम इसे अंदर की तरफ पलट लेंगे। इस पर हम फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। इस पर।
ये सिलाई की एजेस को हम तुरपाई के साथ फिनिश कर लेंगे। इस तरह से आप चाहे तो सिलाई भी लगा सकते हैं। इस तरह से हम नीचे से इसको फोल्ड करके इस तरह से पट्टी को, sleeves को फोल्ड करेंगे। आप चाहे जितना चौड़ा फोल्ड कर सकते हैं। मैं एक से डेढ़ इंच फोल्ड कर रही हूँ sleeves को। यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे हम इस तरह से, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए इस तरह से हमने ये फिनिशिंग की सिलाई और लगा ली है इस पर। ये हमारी आस्तीन की डिज़ाइन बनाएंगे इस तरह से। हमने जो पत्तियां काटी थी उससे इस तरह से हम इस पर लगाएंगे। इस पर बटन लगाकर हम लगाएंगे। और ये बटन किस तरह से बनाया जाता है ये मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं और आप मेरा प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। इस तरह से हम बचे हुए एजेस को यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से और इसको पत्ती का आकार लगाते हुए हम इसका डिज़ाइन तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से हम सिलाई लगा रहे हैं। हमें इसको पूरा नहीं सिलना है, इसका एक तरफ का मुंह हम थोड़ा सा खुला रखेंगे ताकि हम इसको अंदर से वापस फोल्ड कर सकें और इसके एजेस अंदर की तरफ आ सके और हम इसको उल्टा कर सकें। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसे सिल लिया है और इसका एक मुंह खुला रखा है। और यहाँ पर हम ये सेफ्टी पिन की मदद से इसको उल्टा कर लेंगे, फोल्ड कर लेंगे इसको। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें इसको फोल्ड करके उल्टा करना है। ये देखिए, और इसको अच्छे से अपने हाथ से सेट कर लेना है। ये देखिए अच्छे से सेट कर लिया है हमें। अब इसको वापस इस एजेस को अच्छे से अंदर से सेट करके हमें फिनिशिंग का धागा लगा लेना है ताकि इससे फिनिशिंग दिखे। ये देख सकते हैं आप, अच्छे से इसको सेट करके हमें इस पर फिनिशिंग का सिलाई लगा लेनी है ताकि ये लीव्स की आकार में बन जाए। हमें पत्ती का शेप चाहिए। ये देख सकते हैं आप, इसके चारों तरफ इस तरह से सिलाई कर ली है मैंने। और ये देख सकते हैं आप, इस तरह से मैंने इसको पकड़ के हम ये बटन जो मैंने आपको बताया है इस तरह से बटन बना लिया है धागे में। और इसको हमें सुई के साथ इसको अटैच कर लेना है। इसको कैसे बनाया जाता है, कैसे अटैच किया जाता है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। ये देख सकते हैं, इस तरह से हमें इसे अटैच कर लेना है। और इन डिज़ाइन को इस तरह से दो डिज़ाइन दो sleeves हमने बना ली है। और इनको दोनों लीव्स को हमें हमारी आस्तीन पर अटैच कर लेनी है। ये देख सकते हैं, ये बनने के बाद इस तरह से दिखेगी। अगर।